Child health nursing में आज हम टॉपिक लेते हैं बिहेवियरल डिसऑर्डर। बिहेवियरल डिसऑर्डर का मतलब है बच्चों में सोशल एक्सेप्टेंस का जो बिहेवियर है उसमें डेविएशन आ जाना, जिसे कि हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। कभी कभार बच्चे ऐसी हरकतें कर देते हैं, कई बार स्ट्रेसफुल कंडीशंस में कर देते हैं, जो हमें लगता है कि एक सामान्य व्यवहार नहीं है, वही बिहेवियरल डिसऑर्डर है। तो इसमें हम देखते हैं childhood is the period of dependency, क्योंकि पूरा बचपन जो है वो पूरी तरह से डिपेंडेंसी रखता है अपने माँ बाप पर, अपने फैमिली मेम्बर्स पर। Gradually children learn to adjust in the environment, और धीरे धीरे ही बच्चा एनवायरनमेंट में रहना सीख पाता है, अपने आसपास के लोगों से सीख पाता है। But when there is any complexity around them they can not adjust with that circumstances. लेकिन जैसे ही इसके अंदर कोई भी कॉम्प्लेक्स कंडीशन आती है और बच्चे एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, तो वो अपनी परिस्थितियों के साथ समझौता नहीं कर पाते हैं। जब इंसान बड़ा हो जाता है तो वो सोचने की, समझने की शक्ति उसमें बढ़ जाती है, वो समझदार हो जाता है, कॉमन सेंस भी बढ़ जाता है। लेकिन बच्चों में ये चीज़ अलग होती है, वो एडजस्ट नहीं कर पाते हैं। Then they become unable to behave in the socially acceptable way, और उसके बाद वो अनेबल हो जाते हैं, वो सोशली एक्सेप्टेबल जो बिहेवियर है वो फॉलो नहीं कर पाते हैं। And behavioural problems develop with them, और इसी के साथ उनमें बिहेवियरल प्रॉब्लम्स की शुरुआत हो चुकी होती है। कई बार हमें पता नहीं लग पाता है, कोइंसिडेंसली ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो कि बच्चे को नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन बच्चा जब वो करता है तो हमें उसको देखना चाहिए, नोटिस करना चाहिए। यही बिहेवियरल डिसऑर्डर है बच्चों में। नेक्स्ट हमारा जो हेडिंग है वो है causes of behavioural disorder. Causes क्या हैं, किन कारणों से बिहेवियरल डिसऑर्डर जो है वो डेवलप होते हैं बच्चों में। Behavioural disorders are caused by multiple factors. कोई एक कारण नहीं है जो कि बताया जाए कि बच्चे में बिहेवियरल प्रॉब्लम्स किस वजह से आई है, तो कोई एक कारण नहीं है, बहुत सारे फैक्टर्स के लिए काम करते हैं। The important contributing factors are, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से एक बच्चा अपने व्यवहार में परिवर्तन दिखाता है, वो निम्न है। The first cause is faulty parental attitude. माँ बाप का जो व्यवहार है बच्चों के प्रति वो गलत तरीके का हो। उसमें हम देखते हैं कौन कौन से चीज़ें हैं। ओवर प्रोटेक्शन, कई बार माँ बाप बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव हो जाते हैं बच्चों के लिए, बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव होते हैं, बहुत ज़्यादा कंसर्न रखते हैं, इसकी वजह से भी बच्चों के अंदर बिहेवियरल जो है वो डेविएशंस दिखाई देते हैं। डोमिनेंस, कई बार माँ बाप अपने बच्चों पर बहुत ही डोमिनेंट होते हैं, अपनी बातों को बच्चों पर थोपा जाता है, जिससे भी बच्चा हीन भावना का शिकार हो सकता है और उसमें बिहेवियरल डिसऑर्डर डेवलप हो सकता है। अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस, कई बार माँ बाप अपने बच्चों से ऐसी आशाएं, उम्मीदें लगा लेते हैं जो कि अनरियलिस्टिक होती है, जो बच्चा पूरा नहीं कर पाता, क्योंकि हर बच्चे की ग्रोथ स्पर्ट अलग है, बच्चे की मेंटल कंडीशन, उसकी इमोशनल कंडीशन सब बच्चों की अलग अलग होती हैं।
माँ बाप द्वारा उन पर अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस दिखाई जाती हैं, इससे भी बच्चा बिहेवियरल डिसऑर्डर से सफ़र कर सकता है। ओवर क्रिटिसिज्म, बच्चा कभी फेल हो गया है, बच्चा किसी चीज़ में, स्पोर्ट्स में, पढ़ाई में अच्छा नहीं कर पाया, तो उसको ओवर क्रिटिसाइज़ किया जाता है। उसे समझाने की जगह, उसे मोटिवेट करने की जगह माँ बाप कई बार उस पर टिप्पणियाँ करना शुरू कर देते हैं, उसको क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर देते हैं, तो ये भी एक कारण बनता है। अनहेल्दी कंपैरिजन, माँ बापों में कई बार हम ये प्रवृत्ति देखते हैं, पेरेंट्स में कई बार ये प्रवृत्ति देखते हैं कि अपने बच्चे का दूसरे बच्चों के साथ कंपैरिजन किया जाता है। वो कंपैरिजन भी बच्चों में इमोशनल डिस्टर्बेंस का कारण बन सकता है। अंडर और ओवर डिसिप्लिन, डिसिप्लिन होना चाहिए, ये सभी को पता है, माँ बाप को भी ये पता होना चाहिए कि ना तो अनुशासन बहुत ज़्यादा हो, बहुत सख्ती से बर्ताव किया जाए, ना ही अंडर डिसिप्लिन में रखा जाए, नहीं तो बच्चे अपनी सोसाइटी से सीखते हैं, कभी कभार वो ऐसी चीज़ें भी करने लग जाते हैं जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है। डिस्टर्ब्ड पेरेंट चाइल्ड रिलेशन, माँ बाप का अपने बच्चों के साथ जो रिलेशनशिप है वो डिस्टर्ब है। और ब्रोकन फैमिली, यदि माँ बाप में से किसी की मृत्यु हो चुकी है या फिर डाइवोर्स्ड पेरेंट हैं, सिंगल पेरेंटिंग है, ये सब ब्रोकन फैमिली जो कारण है वो भी बच्चों में इमोशनल डिस्टर्बेंस का या बिहेवियरल डिस्टर्बेंस का कारण बन सकती है। सेकंड जो कॉज है वो है इनएडिक्वेट फैमिली एनवायरनमेंट। बच्चे जिस घर में रह रहे हैं, जिस परिवार में रह रहे हैं, उसका वातावरण कैसा है, अगर वो इनएडिक्वेट है then there is a chances to develop behavioural disorder in child. इसमें हम देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। पुअर इकोनॉमिकल स्टेटस, माँ बाप की जो फैमिली की जो कंडीशन है इकोनॉमिकली वो स्टेटस ठीक नहीं है, वो चीज़ें अफोर्ड नहीं कर पाते हैं अपने बच्चों के लिए, तो ये भी कारण बन सकता है। कल्चरल पैटर्न, कई बार किसी किसी समाज में, किसी धर्म में इस तरह के कल्चरल जो रिचुअल्स होते हैं वो भी बच्चों पर एक्स्ट्रा बर्डन डाल देते हैं, जिसकी वजह से भी बच्चा अंदर ही अंदर टूट सकता है। चाइल्ड रियरिंग प्रैक्टिसेस, कुछ ऐसे पेरेंट होते हैं जो अपने बच्चों पर ध्यान नहीं देते हैं, उन्हें नहीं पता है कि बच्चों को नरिशमेंट कैसे मिलना है, बच्चों को किस तरह से हमें पालना है, तो वो जो चाइल्ड रियरिंग प्रैक्टिसेस है ये भी इनएडिक्वेट हों तो भी बच्चा बिहेवियरल डिसऑर्डर से सफ़र कर सकता है। सुपरस्टिशंस, अंधविश्वास, माँ बाप कई बार या फैमिली जो है, फैमिली मेम्बर्स हैं, वो कई बार अंधविश्वास में बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं, जिसकी वजह से वो बच्चों पर एक्स्ट्रा बर्डन के तौर पर आता है और फैमिली एनवायरनमेंट बिगड़ सकता है। पेरेंटल इलिटरेसी, जो अशिक्षित जो पेरेंट हैं, अशिक्षित पेरेंट होने के बाद, अशिक्षित पेरेंट हैं तो भी बच्चों में इमोशनल और बिहेवियरल डिसऑर्डर क्रिएट हो सकते हैं। Inappropriate relationship among family members, परिवार के जितने भी सदस्य हैं वो अगर एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर रहते हैं, एक दूसरे से टच में नहीं रहते हैं, एक दूसरे से बातचीत अच्छे से नहीं करते हैं, तो बच्चों में भी ये चीज़ डेवलप हो जाती है। नेक्स्ट कॉज अगर हम देखें, मेंटली एंड फिजिकली सिक, अगर बच्चा मेंटली डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा है मेंटली से मतलब हम उसको इमोशनल डिस्टर्बेंस कह सकते हैं, उसको स्ट्रेसफुल कंडीशंस कह सकते हैं, उसको माल एडजस्टमेंट भी कह सकते हैं, या फिर फिजिकली सिक है, बच्चा किसी तरह से बीमार है और बीमारी में बच्चे को कई बार अगर उसको प्यार और स्नेह नहीं मिले अपने माँ बाप से तो भी बच्चा अपने अंदर ही अंदर हीन भावना का शिकार हो जाता है। और हैंडीकैप्ड कंडीशन, कई बार बच्चे डिफरेंटली एबल्ड होते हैं। डिफरेंटली एबल्ड का मतलब हम कह सकते हैं कि हाँ, यदि कोई बच्चा विकलांग है, कंजेनाइटल एनॉमलीज है उसे, तो बच्चा कई बार अपने अंदर हीन भावना का शिकार हो जाता है। पेरेंट्स की ड्यूटी यहाँ पर यह बनती है कि उसे मोटिवेट करें, लेकिन कई बार ये कंडीशंस बिहेवियरल प्रॉब्लम्स के तौर पर सामने आती हैं। इन्फ्लुएंस ऑफ सोशल रिलेशनशिप, अपने बच्चे जिस समाज में रहते हैं, जिस परिवार में रहते हैं, उनका सोशल जो दायरा है, जो क्राइटेरिया है, वो किस तरह का है, उनका जो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स हैं, जो सोशल रिलेशनशिप्स हैं, वो भी प्रभाव डालती है एक बच्चे में बिहेवियरल डिसऑर्डर क्रिएट करने में। And the last one is influence of mass media. Mass media का मतलब है टेलीविज़न, रेडियो, वर्चुअल गेम्स, ये सब चीज़ें भी बच्चों पर प्रभाव डालती हैं। जैसे कि हम देखते हैं, यदि कोई बच्चा घर में आपने देखा हो कि कोई बच्चा डरावनी अगर चीज़ें देखता है स्क्रीन पर, तो कई बार उस बच्चे को नाइटमेयर्स यानी कि रात में सपने आते हैं, डरावने सपने आते हैं, और बच्चा कभी-कभी बहुत ज़्यादा डर जाता है और ये उसमें फोबिया का कारण बन सकता है। तो मास मीडिया भी एक ऐसा कंटेंट है जो कि बच्चों में बिहेवियरल प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। नेक्स्ट जो हेडिंग है वो है हमारा common behavioural problems in children. कौन-कौन सी ऐसी समस्याएँ हैं, कौन-कौन सी सामान्य ऐसे प्रॉब्लम्स हैं बिहेवियर को लेकर बच्चों में, जो कि बच्चों को इमोशनली डिस्टर्ब कर सकती है या बिहेवियरली डिस्टर्ब कर सकती है। The first one is feeding problems. बच्चे कई बार बिहेवियरल जो अपना बिहेवियर है वो इस तरह का दिखाते हैं फीडिंग के टाइम पर, फीडिंग प्रॉब्लम्स में बच्चा ठीक से नहीं खाता है। उसमें कौन-कौन से हैं कारण, देखिए। फूड रिफ्यूजल, पहला जो इसमें हम कारण देखते हैं वो है फूड रिफ्यूजल। बच्चे कई बार खाने के लिए मना कर देते हैं, रिफ्यूज कर देते हैं, they do not want to feed. तो इस वजह से बच्चों में हम फीडिंग प्रॉब्लम देखते हैं और वो इस रिफ्यूजल को इतना प्रोमिनेंटली दिखाते हैं कि आप कुछ भी कर लें वो बच्चा खाता नहीं है। सेकंड है ओवर ईटिंग। कई बार फीडिंग प्रॉब्लम्स में जब बच्चे को बिहेवियरल डिसऑर्डर हो जाता है तो वो बच्चे कई बार स्ट्रेस कंडीशन में बहुत ज़्यादा खाते हैं, ओवर फीड करते हैं अपने आप को। इम्पेयर्ड एपेटाइट, कई बार भूख नहीं लगना या अनियमित रूप से खाना, ये भी एक फीडिंग प्रॉब्लम है। पीका, ये खुद अपने आप में एक बिहेवियरल डिसऑर्डर है पीका। इसमें नॉन एडिबल सब्सटेंस को बच्चा कंज्यूम करता है। एनोरेक्सिया नर्वोसा, एनोरेक्सिया नर्वोसा भी एक बिहेवियरल डिसऑर्डर है जिसमें कि बच्चे को भूख नहीं लगती है, वो बहुत समय तक भूखा रहना पसंद करता है और खाना नहीं खाता है। ये बिहेवियरल प्रॉब्लम फीडिंग प्रॉब्लम्स में आती हैं। नेक्स्ट है हैबिट डिसऑर्डर्स। कौन-कौन सी आदतें हैं ऐसी बच्चों की जो लत बन जाती हैं और बच्चों में हैबिट के तौर पर आ जाती हैं और जिसे बिहेवियरल प्रॉब्लम्स की श्रेणी में रखा गया है। The first one is thumb sucking.
Thumb sucking का मतलब है बच्चे आपने कई बार देखा होगा अपनी फिंगर्स को या अपने थंब को सक करते रहते हैं, वो बिहेवियरल प्रॉब्लम है बच्चों में और ये हैबिट बन जाती है बच्चों की। Next one is nail biting. कई बार आपने देखा होगा बच्चों को वो नेल बाइट करते रहते हैं। नेल बाइटिंग को हम मानते हैं कि यदि कोई व्यक्ति अंदर से स्ट्रांग नहीं है या उसकी will power strong नहीं है या इमोशनली डिस्टर्ब्ड है किसी चीज़ से तो वो नेल बाइटिंग करते हैं। ऐसा ही बच्चों के साथ भी है। Enuresis. Enuresis is kind of a behavioural disorder. इसको अगर हम डिफाइन करें तो ये involuntary passage of urine at bed time. सोते समय कई बार बच्चे बिस्तर गीला करते हैं, वो यूरिन पास आउट कर देते हैं, वो इनवॉलेंट्री होता है, उन्हें पता भी नहीं होता, लेकिन ये कई बार नाइटमेयर्स या इमोशनल डिस्टर्बेंस होने की वजह से हो सकता है and we can say it behavioural problem. The next is breath holding spell. ये एक तरह का बिहेवियरल डिसऑर्डर है जिसमें कि बच्चों को इसकी आदत भी लग जाती है। कई बार बच्चे अपनी बात मनवाने के लिए, अपने पेरेंट्स से अपनी जिद पूरी करवाने के लिए या फिर किसी और डिस्टर्बेंस की वजह से अपनी सांस रोक लेते हैं, अपनी ब्रेथ को होल्ड कर लेते हैं, जिसके काफ़ी डिसएडवांटेज सामने आते हैं। ये भी एक बिहेवियरल प्रॉब्लम है। The next habit disorder is bruxism. Bruxism का मतलब होता है टीथ ग्राइंडिंग। कई बार बच्चे अपने दांतों को बहुत ज़ोर से कटकटाते हैं, ये भी एक बिहेवियरल प्रॉब्लम है जो कि बच्चों में इमोशनली या स्ट्रेस्ड डिस्टर्बेंस की वजह से क्रिएट होती है। Next problem is speech problem. बच्चों को बोलने में कठिनाई जो आती है। The first is unclear speech. बच्चे ठीक से नहीं बोलते हैं, वो जो बोलते हैं सामने वाले को समझ नहीं आता है। नेक्स्ट है डिलेड स्पीच। बोलते हैं लेकिन बहुत धीरे धीमा बोलते हैं, उनकी स्पीड जो है वो बहुत स्लो होती है और डिले होती है। स्टैमरिंग और स्टूटरिंग। स्टैमरिंग का मतलब है हकलाना और स्टूटरिंग का मतलब है तुतलाना। हकलाना और तुतलाना दोनों ही ये जो समस्याएँ हैं इसको हम बिहेवियरल डिसऑर्डर की श्रेणी में भी रखते हैं, क्योंकि कई बार यदि बच्चा अंदर से स्ट्रांग नहीं है, इमोशनली स्ट्रांग नहीं है, उसकी मेंटल कंडीशन ठीक नहीं है, तो वो कई बार स्टमर या स्टूटर हो जाता है और ये कंडीशन जो है वो बिहेवियरल प्रॉब्लम को और ज़्यादा आगे बढ़ाती चली जाती है। The next problem is sleep problems. बच्चे को सोने में कठिनाई होना। इसमें देखिए आप, सबसे पहला है स्लीप वॉकिंग, जिसे हम सोमनाएम्बुलिज्म कहते हैं। बच्चे कई बार रात में नींदों में ही उठकर और मूवमेंट करने लग जाते हैं, उसे हम स्लीप वॉकिंग कहते हैं। ये भी एक तरह का बिहेवियरल डिसऑर्डर है। स्लीप टॉकिंग, जिसको हम सोमनालॉकिक भी कहते हैं। स्लीप टॉकिंग का मतलब है बच्चों का रात में सोते समय अपने आप में ही बड़बड़ाते रहना या बुदबुदाते रहना, सोते समय बोलना। नेक्स्ट है नाइटमेयर, रात में बच्चों को डरावने सपने आना। इंसोमनिया, नींद ठीक से नहीं आना, जिसे हम अनिद्रा रोग भी कहते हैं। और एक चीज़ और है इसमें हाइपरसोमनिया, यानी कि बच्चों का बहुत ज़्यादा सोना, जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है। वो बहुत ज़्यादा सोते हैं, लंबी नींद लेते हैं, गहरी नींद लेते हैं और अधिकांश समय वो सोने में ही निकालते हैं। ये कहलाता है हाइपरसोमनिया।
ये स्लीपिंग डिस्टर्बेंस है बच्चों में, जो कि इमोशनल और बिहेवियरल प्रॉब्लम्स में हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट है एजुकेशनल डिफ़िकल्टीज। जो बच्चा बिहेवियरल प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है उनमें एजुकेशनल डिफ़िकल्टीज भी देखी जाती हैं, जैसे कि पहला है स्कूल फोबिया। आमतौर पर वैसे बच्चों को जब शुरुआत में माँ बाप अपने से दूर करके किसी स्कूल में एडमिशन कराते हैं तो ये चीज़ हमने देखा है, वैसे कॉमन है। लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा एक्सेस लेवल पर हो, बच्चे फोबिया का मतलब है बहुत ज़्यादा डर होना, जब बच्चे को स्कूल जाने से ही डर लगना लग शुरू हो जाए तो इस कंडीशन को हम स्कूल फोबिया कहते हैं। फिर है रिपीटेड फेल्योर। बार बार बच्चा फेल होता है, चाहे वो स्टडीज़ हों, चाहे वो स्पोर्ट्स हों, चाहे वो किसी तरह के क्लास टेस्ट हों या इवेल्यूशंस हों, जब वो रिपीटेड फेल्योर की कंडीशन में आता है तो वो बच्चा बिहेवियरल प्रॉब्लम्स से सफ़र कर सकता है। नेक्स्ट है स्कूल एब्सेंटिज्म। बच्चा जब बिहेवियरल डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा होता है, इमोशनल डिस्टर्ब होता है, तो वो बच्चा स्कूल नहीं जाता है, जिसकी वजह से स्कूल्स में एब्सेंटिज्म की श्रेणी में वो आ जाता है और बहुत ज़्यादा अनुपस्थित रहना शुरू कर देता है। ये भी एक तरह का बिहेवियरल प्रॉब्लम है। एक्चुअली इसमें वो बच्चा चाहता नहीं है किससे घुलना मिलना, किससे बातचीत करना, अपने मन की बात किसी को बताना, और इसलिए ही हमने इसे इमोशनल और बिहेवियरल डिसऑर्डर की श्रेणी में रखा है। And the last one is adjustment problem. बच्चा किसी से भी किसी भी कंडीशन में एडजस्ट नहीं कर पाता, चाहे वो उसके पेरेंट हों, चाहे वो उसके फैमिली मेम्बर्स हों, चाहे वो उसके सोशल मेम्बर्स हों या उसके फ्रेंड्स हों। जिसमें है पहला डिसओबीडियंस। जब भी पेरेंट या जो एल्डर लोग हैं वो उसको कुछ भी समझाते हैं या कुछ भी बताते हैं, कोई ऑर्डर देते हैं, वो हमेशा उसकी अवहेलना करता है, यानी कि वो उस ऑर्डर को फॉलो नहीं करता है। ये उसकी आदत में आ जाता है और वो एडजस्ट नहीं कर पाता है उन कंडीशंस के साथ। And the last one is temper tantrum. Temper tantrum का मतलब है कि बच्चे के द्वारा इतना एंगर दिखाना कि वो फिजिकली और इमोशनली दिखाई दे, यानी कि जैसे कई बार बच्चे अपनी जिद पूरी करवाने के लिए फ्लोर पर रोल करने लग जाते हैं, अपने दांत किटकिटाने लग जाते हैं, ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लग जाते हैं, वायलेंट हो जाते हैं। ये टेम्पर टेंट्रम की श्रेणी में आता है। आज के लिए इतना ही। मैंने आज आपको बताया कि बिहेवियरल डिसऑर्डर क्या होते हैं, किस बच्चे को हम बिहेवियरल डिसऑर्डर की श्रेणी में रखते हैं, किस व्यवहार को हम ये माने कि ये डिसऑर्डर है, बिहेवियरल डिसऑर्डर होने के कारण क्या-क्या हैं और कौन-कौन सी कॉमन प्रॉब्लम्स हैं जो कि बिहेवियरल डिसऑर्डर्स की श्रेणी में आती हैं। नेक्स्ट, अब जो इसके बाद मैं आपको वीडियो डालूंगा उसमें हम डायरेक्ट बिहेवियरल डिसऑर्डर जो हैं उनकी बात करेंगे। अब तक के लिए इतना ही।